और हमारे साथ हैं यहाँ के वैज्ञानिक श्री ओम प्रकाश मिश्रा जी, जिनसे हम बातचीत करेंगे और जानेंगे कि कुल्थी की वैज्ञानिक खेती हमारे किसान भाई किस प्रकार से कर सकते हैं।
सबसे पहले तो कुल्थी लगाने का समय अगस्त से सितंबर माह है ना। उसके लिए सबसे ज़रूरी है उचित खेत का चुनाव। कुल्थी की खेती जनरली खरीफ सीजन में जो परथी ज़मीन छूट जाता है, ऊपरी ज़मीन जो बंजर टाइप का होता है, उस ज़मीन पे हम लोग कुल्थी की खेती कर सकते हैं। सही ज़मीन चुनाव के पश्चात हम लोग खेत की तैयारी पे आते हैं। खेत की तैयारी के लिए कम से कम तीन बार जुताई करके अच्छे से पटा लगाए जाने से उसमें रोपना बहुत अच्छा होता है। लेकिन ध्यान रखें किसान भाइयों कि दो जोताई के पश्चात उसमें पाँच टन प्रति हेक्टेयर की दर से गोबर खाद का छिड़काव कर दें और इसके बाद तीसरा जोताई करके पाटा लगाएँ, जिससे गोबर खाद खेत में अच्छी तरह से मिल जाता है। अब आते हैं खेती के लिए उत्तम बीज का चुनाव। बीज में आप उत्तम प्रभेद का बीज यदि प्रयोग करते हैं तो उपज आपका पाँच से दस परसेंट ऐसे ही बढ़ जाता है। किसान भाई जनरली करते क्या हैं कि देसी बीज का प्रयोग करते हैं, जो एक ही उपज हुआ बीज हर साल लगाते हैं, जिससे उपज दर बहुत कम हो जाता है। तो इसके लिए आप उत्तम प्रभेद में बिरसा कुल्थी वन, इंदिरा कुल्थी one, V L G nineteen और मधु, ये सब प्रभेद जो है झारखंड के परिप्रेक्ष्य में बहुत अच्छा उपज देने वाला प्रभेद है। इन सबों का प्रयोग कर सकते हैं। अब आते हैं बीज दर। बीज दर इसमें आपका 20 से 25 किलोग्राम प्रति हेक्टेयर की दर से बीज का प्रयोग करते हैं। किसान भाइयों, बीज लगाने से पहले आप इसका बीजोपचार ज़रूर करें। बीजोपचार के लिए दो तरीका है। एक तो आप फफूंदीनाशक दवा बेवेस्टीन दो ग्राम प्रति किलोग्राम बीज के दर से प्रयोग कर सकते हैं। इसमें बेवेस्टीन जो है बीज में मिला देते हैं और थोड़ा सा पानी छिड़क के उसको हाथ से पूरा मिला देते हैं, जिससे कि दवा बीज में अच्छी तरह से मिल जाए। इस तरह से आप उसका उपचार करते हैं। और दूसरा होता है राइजोबियम कल्चर। ये एक जीवाणु खाद है, ये जो प्रयोगशाला में बनाया जाता है। जनरली दलहनी फसलों के जड़ में एक गांठ होता है जिसमें राइजोबियम जीवाणु होते हैं, जो वातावरण से नाइट्रोजन लेकर के और पौधा तक पहुंचाते हैं। अगर हम लोग प्रयोगशाला में बना राइजोबियम कल्चर का प्रयोग करते हैं तो उससे वातावरण से नाइट्रोजन लेने की क्षमता पौधों में 30 से 40 किलोग्राम प्रति हेक्टेयर प्रति वर्ष की दर से बढ़ जाता है।
ये 20, 30, 35 से 40 किलोग्राम प्रति हेक्टेयर जो आप नाइट्रोजन देख रहे हैं, इसमें अगर किलो के हिसाब से निकाला जाए तो पचासी से 110 किलोग्राम नाइट्रोजन यूरिया के बराबर इसमें वातावरण से नाइट्रोजन ये पौधा ले ले रहा है।
हम्म हम्म।
अब आते हैं हम लोग राइट राइजोबियम कल्चर का प्रयोग कैसे करें पौधों माने बीज उपचार के लिए। इसमें क्या कीजिए 200 ग्राम गुड़ ले लीजिए और इसमें एक लीटर पानी में 15 मिनट तक उसको पूरा खोलाइए। जब घोल बन जाए, घोल को ठंडा करने के पश्चात उसमें दो पैकेट राइजोबियम कल्चर डाल दीजिए और ये दो पैकेट करीब एक हेक्टेयर में, एक एकड़ में जितना बीज लगता है उसके लिए काफ़ी होता है। उस घोल को ठंडा करने के पश्चात राइजोबियम कल्चर डालते हैं और इसके बाद उसको बीज में अच्छी तरह से मिला देते हैं। बीज में मिलाने के पश्चात छाया में सूखा कपड़ा पे या अखबार पे उसको पंद्रह मिनट तक सुखाने के पश्चात हम लोग उसको माने वो बीज रोपने के लिए तैयार है। और दूरी की जहाँ तक बात है तो कतार से कतार 30 सेंटीमीटर और पौधा से पौधा 10 सेंटीमीटर की दूरी पे कुल्थी का फसल लगाना चाहिए। फसल लगाते समय इसमें उर्वरक का भी प्रयोग करना ज़रूरी है। उर्वरक के लिए आपको 20 किलोग्राम यूरिया, 20 40 किलोग्राम फास्फोरस, 20 kilogram potash और सल्फर भी 20 किलोग्राम प्रति हेक्टेयर की दर से इसमें प्रयोग करना चाहिए। तो रोपने के समय ये देना है, लेकिन इसमें अगर आप थोड़ा सा उर्वरक बचा कर रखें और पहला निकाई गुड़ाई 20 दिन में होता है कुल्थी का, तो उस समय निकाई गुड़ाई के समय भी अगर थोड़ा बीज, थोड़ा खाद यदि आप उसमें डालते हैं तो उस समय जड़ जब हल्का रहता है उस समय खाद देने से थोड़ा उस पर क्षमता बढ़ती है, है ना। और दूसरा निकाई गुड़ाई आप करीब 35 से 40 दिन बाद करें। दो निकाई गुड़ाई के पश्चात आपको फसल का बढ़वार बहुत तेज़ी से होने लगता है। इसके बाद आपको बस ये ध्यान रखना है कि कोई कीड़ा का प्रकोप तो नहीं हो रहा है उसमें। अगर होता है तो आप इसमें आप इमिडाक्लोप्रिड एक इंसेक्टिसाइड है उसका प्रयोग कर सकते हैं।
बिल्कुल।